ओम श्री गनेशे नमदोस्तो ओम गनपती सौमधान यूटूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है करकरासी वालो आठ नहूंबर सौमवार का दिन कैसा रहेगा और आज के दिन क्या-क्या उपाय करने होंगे और कौन-कौन सी सावधानिया रखनी होंगी किन चीजों से फाइदा होगा और किन चीजों से नुकसान होगा बिजनेश कैसा रहेगा व्यापार कैसा रहेगा और आपकी लव लाइफ कैसी रहेगी घर परिवार कैसा रहेगा और स्वास्त की महतपून जानकारी हम आपको देंगे दोस्तो वीडियो आगे पढ़ानी से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप इस चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में नोटिफिकेशन की बेल को जरूर दबाएं जिससे आप तक समय समय पर पहत्पून वीडियो पहुँच सके तो चलिए दोस्तो बात कर लेते हैं कैसा रहीगा आपकी रासी वालों का आज कदिम आज किसी की प्रेणा और आसिरवास से कोई नई उपलब्दी हासिलोगी जिया दोस्तो दूसरों की मदद मी भी आपका समय वेतित होगा साती सात आय और वियमे समानता बनी रहेगी जिया दोस्तो जिस काम के पीछे पढ़ जाएंगे उसे हसिल करके ही रहेंगे साती आप सारा काम बड़े ही सरल वे अच्छे तरीके से पूरा करने में समर्थ भी रहेंगे समय हसी खुशी से वेतित होगा आपको मानसिक सुकून भी प्राप्त होगा जिया दोस्तों विवसाय में अचानक धनलाव होगा एक्सपोर्ट इंपोर्ट के विवसाय में अधिक लाप की संभावना है चला चला संपत्ती प्राप्ती में कोई बाधा उत्पन कर सकता है यदि आप भविसे के लिए कोई निवेस करते हैं तो यह आपके लिए लापकारी साबित होगा साथी घर परिवार में किसी महतपूर विसे पर चर्चा हो सकती है यहां दोस्तों साथी विवसाय को लेकर कोई यात्रा भी आज संभाव है स्वास्ती में मजबूती आईगी और लापके स्रोत उत्पन होंगे यहां दोस्तों अब बात कर लेते हैं आपके नेगिटिव बातों के बारे में आपकी मानसिक सान्ती को कोई भंग कर सकता है आपके खिलाप अफवाँ फैला सकता है सावदान रहें अपनी गुप्त बात और योजना सावरजनिक ना करें बेकार के कारियों में व्यकी स्थिती बनी रहेगी तनाओ के कारण कुछ कारिये अदूरे भी रह सकते हैं जियां दोस्तों अब बात कर लेते हैं आपके विवसाई और केरियर के बारे में कारिये छेतर में अच्छे खासी सफलता होगी विवसाई में मजबूती आएगी और उत्पादन छमतामे भी बढ़ोत्री होगी विवसाई में पिछले कुछ समय से चल रही बाद है दूर होंगी नोकरी पेसा जातकों का दिन सामाने बीतेगा विद्यारती अपनी परिक्षव पर चोगताओं की तियारी में व्यस्त रहेंगे अब बात कर लेते हैं आपके घर परिवार की पारिवारी की में वस्ता उचित बनी रहेगी दामपते जीवन में पड़ोत्री होगी घर परिवार में खुशिया बनी रहेंगी आज कहीं बाहर घूमने का प्लान भी बन सकता है जिससे आपका खर्च कुछ बढ़ जाएगा महत्पूर्ण सौपिंग में समय गुजरेगा जीवन साती पूर्ण रूप से पारिवारिक जीवन का निर्वा करेंगे आपसी तालमेल बना रहेगा भाई बेनों का सपोर्ट मिलेगा आपकी लव लाइप कैसी रहेगी ये दिया आप किसी ऐसे रिष्टे में है जिसकी समाज इजाजत नहीं देता तो इन रुस्तों से दूरी बना कर रखें जीवन साथी से आज प्रेम पूर्ण महुल बना रहेगा दामपते जीवन में मधूत आएगी आज प्रेम जीवन में खर्चों के दिखता बनी रहेगी दोस्तों आज आप ये उपाए अवश्य करें गौमाता को गुड और रोटी खिलाएं और इसी के साथ सिवलिंग का मीठे दूद से अभी सेक करें और एक 108 बार इस मंत्र का जाप करें ओम नमस्शिवाय उम नमस्शिवाय इस प्रकार उपाए करने से आपकी मनोकामनाई पूरी होंगी दोस्तों आपको भगवान सीव का शिरवात प्राप्तों कमेंट में जैसी लिखें धन्यवाद दोस्तों आपका दिन सूब और मंगल में होगी